तो चलिए एक और क्वेश्चन को इसको हम लोग देखते हैं, इस क्वेश्चन को समझते हैं। इसमें देखिए, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का तीन बटे दो है तो प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगी? ठीक है, तो इसमें क्या दिया है, क्रय मूल्य जो है मतलब सीपी इज इक्वल टू विक्रय मूल्य का कितना है, तीन बटे दो है, किसका, एसपी का। ठीक, तो चलिए हम क्या करते हैं, तो इससे अगर देखिए ध्यान से, तो इससे क्या हो जाएगा, एसपी डिवाइडेड बाई सीपी की जो वैल्यू आएगी, SP selling price divided by cost price is equal to कितना हो गया, एसपी को इधर ही रहने दो, तो टू डिवाइडेड बाई आ गया, टू डिवाइडेड बाई थ्री। ठीक, अब चलिए, अब क्या कह रहा है, परसेंटेज प्रॉफिट और लॉस की बात हो रही है। तो इसमें सिंपली हमको क्या करना है, हमको डिफरेंस देखना है। और एक चीज देखिए, इसमें देखिए एसपी जो है टू है और सीपी थ्री है, तो ये तो देखने से ही हमको लग रहा है कि इसमें लॉस हो रहा है, मतलब हानि है। ठीक है, अब बस हमको डिफरेंस देख लेना है, एसपी दो है, सीपी तीन है, तो डिफरेंस कितना आया, डिफरेंस वन आया, वन डिवाइडेड बाई कितना, सीपी पर निकालते हो, प्रॉफिट और लॉस जो है हरदम किस पर निकलता है, सीपी पर निकलता है, तो डिवाइडेड बाई थ्री और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, तो इस तरीके से कितना हो गया, thirty three one by three percent. और ये क्या हुआ, ये जो है आपका लॉस है। ठीक है, परसेंटेज लॉस कितना हुआ, thirty three one by three percent. तो इस तरीके से इसमें जो आंसर सही है वो कौन सा ऑप्शन सही है, option B is the correct answer. ठीक है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.